आज हम बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाने वाली imarti. ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। इसे रबड़ी के साथ तो कुछ ज़्यादा ही पसंद किया जाता है। आज मैंने imarti को बहुत ही आसान तरीके से बनाना है, बस कुछ खास ट्रिक्स को आपको फॉलो करना रहता है। Hey guys, welcome back to Dhanu R kitchen. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए इस रसीली imarti की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा kurkuri होती है और इसे रबड़ी के साथ खाने में तो मज़ा ही आ जाता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो फ्रेंड, यहाँ पर बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलिए इस लाजवाब सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। imarti को उड़द की दाल से बनाया जाता है। इसके लिए मैंने 200 ग्राम उड़द की दाल लिया था और उसे 2 से 3 घंटे के लिए भिगो के रख दिया और ये दाल हमारी अच्छे से फूल गई है। imarti बनाने के लिए हमेशा जो दाल होती है उसको 2 से 3 घंटे के लिए भिगोएं, इसे ओवरनाइट सोक करके बिल्कुल नहीं रखें, नहीं तो दाल वाली स्मेल इसमें आने लगती है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका पानी अच्छे से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद इसे एक मिक्सर जार में डाल के बढ़िया सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। दाल को मैंने यहाँ मिक्सर जार में डाल दिया है, इसे अच्छे से फाइन पेस्ट बना। अगर ज़रूरत पड़े तो 1 से 2 चम्मच यहाँ पे पानी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे नहीं डाला है और इसका अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लिया। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से पीस लिया। ये देखिए, इसमें दरदरापन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बढ़िया सी पीसी होनी चाहिए। दाल यहाँ पे बढ़िया सी पीस के मैंने तैयार कर ली है। तो चलिए अब इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। वीडियो, मेरी वीडियो पूरी देखने के बाद अगर आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दाल को हम रख देंगे साइड में। अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने रखा है एक भगोना और इसमें हम डालेंगे 3 कप के करीब चीनी। imarti की चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने जितने कप चीनी डाला है सेम उसी क्वांटिटी में हम यहाँ पे पानी डाल देंगे इसमें। imarti के लिए जो चाशनी तैयार होती है वो ना तो एक तार की होती है ना ही दो तार की होती है, बस थोड़ा सा चिपा हो जाए और चीनी हमारी अच्छे से गल जाए, बस उतना ही हमें चाहिए। यहाँ पे मैंने 3 कप के करीब पानी भी इसमें डाल दिया है। पानी डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे केसर के धागे, इससे कलर इसका चेंज हो जाएगा, साथ ही टेस्ट भी इसका इन्हेंस होगा। चाशनी में बढ़िया सा फ्लेवर आए इसके लिए मैंने 2 से 3 यहाँ पे इलायची लिया और इसको कूट के इसमें डाल दिया है। साथ ही अच्छे कलर के लिए इसमें मैंने ऑरेंज फूड कलर लिया है, थोड़ा सी क्वांटिटी में मैंने लिया। इसे अच्छे से स्पून की सहायता से इसमें मिक्स कर दें। अब हम इस चाशनी में क्या करेंगे, थोड़ा सा ऐड करेंगे नींबू का रस। नींबू का रस डालने से चाशनी हमारी जो होती है वो उसमें क्रिस्टल वगैरह बिल्कुल भी नहीं जमते हैं। चीनी यहाँ पे अच्छे से गल गई है, साथ ही अब इसे हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे चाशनी चिपचिपी हो गई है। तो अब गैस का फ्लेम हम यहाँ पे बंद कर देंगे। चीनी फ़िलहाल हम रख देंगे एक साइड में। तो दाल को अब हम अच्छे से फेंट लेंगे एक ही डायरेक्शन में। दाल को यहाँ पे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए एक ही डायरेक्शन में हाथों की सहायता से अच्छे से इसे फेंट लेंगे।
दाल जब अच्छे से फेंटी हुई होगी तभी हमारी जो imarti होगी वो kurkuri और फूली हुई बनेगी। फ्रेंड, यहाँ पे दाल को मैंने अच्छे से लगभग पंद्रह मिनट तक फेंट लिया है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी लिया और इसमें हम थोड़ा सा इसका डो डाल देंगे। डो यहाँ पे अच्छे से ऊपर तैरने लगा तो यही साइन होता है कि हमारी दाल अच्छे से फिट के तैयार हो गई है। अब हम इस दाल में क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें डालेंगे ऑरेंज फूड कलर, जो imarti का कलर होता है। तो इसे डालने के बाद इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आटे में कलर अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे दूसरे बर्तन में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। imarti को बनाने के लिए यहाँ पे फ्लैट कढ़ाई का यूज होता है, इसलिए यहाँ पे हमारे पास वो वाली तो कढ़ाई है नहीं, इसलिए हमने जिस बर्तन में अपनी दाल को फेंटा था उसी बर्तन में हम imarti को फ्राई करेंगे। तो आज हम imarti को बनाएंगे इस सॉस वाली बॉटल में। इस सॉस वाली बॉटल से imarti अच्छे से बन जाती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप दूध या रिफाइंड की जो पॉलीथीन आती है उसमें भी इसे अच्छे से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सॉस वाली बॉटल में अच्छे से डो को भर लिया है। तो चलिए अब इसे हम चेक कर लेते हैं कि imarti हमारी अच्छे से बन रही कि नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे अच्छे से बन रही है। गैस पे पहले मैंने यहाँ पे बर्तन को चढ़ा दिया था और इसमें तेल को मैंने डाल दिया है। तेल हल्का गर्म है, बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं है। तो चलिए हम imarti को बना लेंगे। imarti को बनाने से पहले पहले दो रिंग बनाएंगे, उसके बाद उसके ऊपर ही छोटी-छोटी रिंग घुमाते हुए बनाते हुए चले जाएंगे। imarti बनाना तब आसान हो जाता है जब आप इसे प्रैक्टिस करके बनाएंगे, एक बार में ये अच्छे से नहीं बनती है। ये तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इसे बना के तैयार कर लिया है और ये अच्छे से बन भी गई है। दूसरी बार हम इसे बना के दिखा देते हैं कि ये कैसे बनती है। तो यहाँ पे ये देखिए, इसे हम साइड में कर देंगे और इसके बाद दूसरी imarti बनाना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर पहले की तरह मैंने दो बार रिंग बनाई, उसके बाद इसके ऊपर भी छोटी-छोटी रिंग बनाते हुए घुमाते हुए चले जाएंगे। इस तरह से imarti बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। हलवाई लोगों का काम रोजी का होता है, इसलिए वो परफेक्ट तरीके से imarti बना लेते हैं, लेकिन घर पे आप जब इसे बनाते हैं तो ये पूरी तरह से परफेक्ट नहीं बन पाती है। बट कई बार प्रैक्टिस करने के बाद ये अच्छे से बन के तैयार हो जाती है। लेकिन घर पे आप अगर आप थोड़ी बहुत मिस्टेक भी करते हैं इसके शेप में तो कोई बात नहीं, बट ये तो पता होता है कि ये घर पे आप हाइजीनिक तरीके से बना रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने उसी तरह से पहले दो रिंग बनाए, उसके बाद उसके ऊपर घुमाते हुए छोटी-छोटी रिंग बनाते हुए चले गए हैं, जिससे ये अच्छे से imarti का शेप इसमें आ जाता है।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, साथ ही मेरी वीडियो देखना आपको थोड़ा बहुत भी पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो ये देखिए imarti हमारी एक साइड अच्छे से फ्राई हो गई है, तो इसे पलट कर हम दूसरे साइड पर इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक इसमें अच्छे से कलर ना आ जाए। imarti को अच्छे से उलट पलट के हम फ्राई कर देंगे जब तक इसमें बढ़िया सा कलर ना आ जाए। वैसे सभी लोगों को मीठे में imarti तो बहुत ज़्यादा पसंद होती है, ये रबड़ी के साथ कुछ ज़्यादा ही पसंद की जाती है। रबड़ी के साथ ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। वैसे ये तीज त्योहारों पे तो बनाई ही जाती है, इसे आप स्पेशल मौक़ों पर भी बना सकते हैं घर पे आसानी से। तो फ्रेंड, जब भी खाने का मन हो आप imarti तो घर पे बनाइए और इसे परिवार के साथ एंजॉय करिए, ये आसानी से बन जाती है। तो दोनों तरफ मैंने इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसे तेल से निकाल लेंगे। इसी तरह फ्रेंड, बाकी का जो डो बचा है imarti वाला, हम सेम प्रोसेस से बाकी की imarti बना के तैयार कर लेंगे, जैसे मैंने आपको पहले बना के दिखा दिया है। यहाँ पे फ्रेंड, जो imarti हमारी अच्छे से फ्राई हो गई, उसमें अच्छे से कलर आ गया, उसको हम ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। imarti को निकालने के बाद साथ ही साथ उसे हम चाशनी में डाल देंगे ताकि उसमें अच्छे से अंदर तक रस भर जाए। दो तीन मिनट imarti रस में पड़ी रहेगी, उसके बाद उसे दूसरी साइड भी पलट देंगे ताकि अंदर तक रस अच्छे से भर जाए। यहाँ पे तेल में जो बाकी की imarti हैं वो भी अच्छे से फ्राई हो गई हैं, तो उसको भी हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो इसी प्रोसेस से सारी imarti बन के तैयार हो गई। तो चलिए अब चलते हैं सर्विंग की प्रोसेस में। ये देखिए, यहाँ पे एक प्लेट में मैंने कुछ imarti निकाल के तैयार कर लिया और इसमें मैंने जैसे हलवाई लोग डालते हैं, यहाँ पे मैंने चांदी का वर्क लगा लिया और थोड़े से यहाँ पे पिस्ता को कट करके डाला है। आप अगर इसे नहीं पसंद करते तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, अगर थोड़ा सा डेकोरेट करना चाहते तो आप कर सकते। यहाँ पे imarti को मैंने रबड़ी के साथ सर्व किया है। तो ये देखिए, इसके अंदर तक तोड़ के मैंने दिखाया कि चाशनी अंदर तक पहुँच गई। रबड़ी की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, वहाँ पे जाके आप उसे देख सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।